दुनिया भर में डॉक्स की सेखडो प्रजातिया पाई जाती है। इन में से कुछ डॉक्स ब्रीड्स इतनी जादा बड़ी और खतरनाक होती है कि शेर जैसे जानवर को भी डराने का दम रखती है। वही डॉक्स की कुछ स्पीशीज ऐसी भी है जो ना केबल दिखने में प्यारी है बलकि इतनी जादा चोटी है कि ये जानवर पूरी जिन्दगी भर मात्र एक पपी जितने ही बड़े हो पाते है। इसी बज़र से ये डॉक्स अपनी एक अलग पहचान रखते हैं। तो चलिए आज हम आपको डॉक्स की इनी स्मॉल ब्रीड से मिलवाते हैं। हमें उमीद नहीं बलकि पक का यकीन है कि आप भी इन जानवरों को देख कर खुश हो जाएंगे। तो चलिए ज्यादा देर ना करते हुए आपको इन प्यारे डॉक्स से मिलवाते हैं। मासूम से दिखने वाले फ्रेंच बुल डॉक्स को डॉक्स की सबसे छोटी ब्रीड में से एक माना चाता है। 30 सेंटीमिटर के करीब बढ़ने वाले इन जानवरों का वजन 9 से 12 किलो तक भारी हो सकता है। ठीक इनकी बॉडी की तरह ही इनका वेस भी बहुत छोटा होता है। साड़े 4 से 11 किलो तक बढ़ने वाले ये डॉक्स भी बहुत छोटी साइस के होते है। सामने से देखने पर ये स्क्वेर शेप के लगते हैं। इनकी बॉडी छोटी होने के बावजूद भी मस्कुलर होती है। वही इनकी पूच काफी जादा शोट और इनके शरीर का अगला हिस्सा काफी जादा चोड़ा होता है। शरीर की इसी विचितर बनावट के चलते ही ये दिखने में बहुत ही आकरशक लगते है। अगर कम उम्र में ही इन डॉग्स को लोगों में रखा जाए तो आगे चल कर ये बहुत अच्छे पैट्स बनते हैं और अपनी ओनर के साथ वफादार बनकर रहते हैं। हालकि अगर ओनर इस डॉग को डांट दे तो ये बहुत ही जल्दी उदास भी हो जाते है। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितने जादा सेंसिटिव और एमोशनल होते हैं। बाहर से आए नए महमान पर डॉग्स की दूसरी ब्रीड्स जहां हमला करने के लिए दोड़ती है। वही ये डॉग्स अंजान लोगों के साथ भी बहुत ही जल्दी घुल मिल जाते हैं। माना जाता है कि इन डॉग्स का ओरिजिन स्पेन में हुआ था। इनके शरीर पर कर्ली वाइट हैड पाए जाते हैं। जिसके चलते इनकी खुबसूरती को चार चान लग जाते हैं। बिशौन फ्रीजे खुबसूरत होने के साथ साथ बहुत ही जादा अकलमंद होते हैं। और किसी भी टास को बहुत ही आसानी से सीख जाते हैं। इसलिए लोग इने बालना पसंद करते हैं। ये ना केवल अपने मालिक का कहा मानते है बलकि घर में मौझूद हर छोटे बड़े सदस्से के साथ बहुत ही आसानी से दोस्ती कर लेते है करीब पांच से दस किलो वजन वाले इन डॉक्स का हेड राउंड शेप का होता है और पूँच काफी लंबी होती है इनकी राउंड शेप की काली आँखे बहुत खुबसूरत लगती है शायद इसलिए हर कोई इनका दीवाना हो जाता है चाइना में पाय जाने वाले ये पिद्दू से डॉक्स गजब के खुबसूरत लगते है इनके शरीर पर बहुत लंबे लंबे बाल होते है जो लगातार इसकदर बढ़ते रहते है कि इनकी आँखों को ही ढख लेते है इसलिए इनको टाइम टाइम पर ग्रूम करना जरूर पर बाल है कि ये 8,000 बीसी के करीब अस्तित्व में आये थे इसलिए इनके डॉक्स की सबसे पुरानी ब्रीड में से एक माना जाता है ये जानवर काफी जादा शांत सुभाव के होते है और अपने मालिक के लिए काफी जादा वफ़ादार होते है अगर इनके वजन की बात करें तो ये करीब 4-7.2 किलो तक भारी हो सकते है आपने कुछ साल पहले वो वोड़ाफोन एडवर्टीजमेंट जरूर देखा होगा जिसमें एक प्यारा सा डॉक दिखाया जाता है दरसल डॉक की इस ब्रीड को ही पक कहा जाता है ये डॉक्स दिखने में भले ही मासूम औ करीब से देख लीजिए अगर इनके आकार की बात करें तो इनकी लंबाई 14 इंच के करीब बढ़ सकती है और वजन 6-9 किलो तक हो सकता है साइस की तरह ही इनकी आँखे भी बहुत छोटी होती है वही पूच कर ली होती है ये अपने परिवार और घर के सदस्सों के लिए ब नाम ही काफी है पैपिलोन शब्त का मतलब बटरफलाई होता है दरसल इन क्यूट पपीज के कान काफी हद तक दिदली की तरह होते है जिसके चलते इनको ये नाम मिला है इनकी बाड़ी 11 इंच के करीब बढ़ सकती है वही इनका वजन 3.5-4 किलो तक हो सकता है पैपिलोन के शरीर पर पाय जाने वाले बाल बहुत ही जादा रेशमी होते है ये जानवर दिखने में जितने प्यारे होते है उतने ही नरम भी होते है और इनका मिजाज भी बड़ा खुशनमा होता है ये काफी शान सुभाफ के होते है और लोगों के साथ बहुत ही आसानी से घुल मिल यही वज़ो है कि लोग इने पालना पसंद करते है गरीब 3-4 किलो भारी इन पालतू जानवरों का शरीर 10 इंच के करीब बढ़ सकता है इनकी बौडी पर करली हैर पाये जाते है इसी वज़े से दिखने में गजब के खुबसूरत होते है इनके शरीर पर अलग-अलग कलर्स के कोट पाये जाते है इनमें वाइट और क्रीम के साथ-साथ सिल्वर कलर भी शामिल है खुबसूरत होने के साथ-साथ ये बहुत ही होशियार भी होते है ये किसी भी टास को बहुत ही आसानी से सीख सकते है ये इनकी समझदारी कहीं नतीजा है कि ये पूरी जिंदगी अपने माले के लिए जाद अतर वफदार रहते है ये घर में समय बताने के साथ घर के सदस्यों को खुश करने की कोशिश में लगे रहते है माना जाता है कि फ्रांस और बहुत से दूसरे यूरोपियन देशों में 1520 से लेकर आज तक इन जानवरों की लोग प्रियता में कोई कमी नहीं आई है पॉमिरेनियन को दुनिया भर में पाय जाने वाले डॉक्स की सबसे मशूर नसलों में से एक माना जाता है ये अपने छोटे आकार और हलके वजन के साथ इतने खुबसूरत और मासूम लगते है कि दिल करता है बस दिन भर इनके साथ खेलते रहो इनके शरीर के उपरी भाग पर घना और बड़े आकार का कोट पाया जाता है जो क्रीम और ओरेंज या बहुत से अलग-अलग रंगों में हो सकता है इनकी सबसे अच्छी खास्यत ये है कि ये खुद को किसी भी परस्थिती के हिसाब से ढाल सकते है अगर इनको कम उम्र से ही सही तरह से ट्रेन किया जाए तो ये घर के बहुत अच्छे सदस्य बन सकते है ये किसी भी काम को बहुत ही आसानी और तेजी के साथ सीख सकते है साथ ही ये डॉक्स की दूसरी ब्रीट्स की तुलना में काफी जादा अक्टिव भी रहते है इसी लिए ये जिस घर में भी होते है वहां के एंबायमेंट को एनरजी से भर देते है इन डॉक्स को पूरी दुनिया में अपने लंबे और घने बालों के लिए जाना जाता है हाला कि इनका शरीर बहुत ही छोटा होता है इसी बज़े से इन डॉक्स का वज़न मात्र 3.2 किलो तक होता है छोटा सा सर और छोटी आँखों की बज़े से ये जानवर दिखने में बहुत ही प्यारे लगते है इनके कान काफी हद तक भी शेप में होते है जिसके चलते इनकी खुबसूरती और भी बढ़ जाती है अगर इन पालतू जानवरों को कम उम्मर से ही सही ट्रेन किया जाए तो ये किसी भी चीज़ को बढ़ी या आसानी से सीख सकते है दिन के जादातर समय अक्टिव रहने वाले इन डॉक्स के लिए बहुत जादा गर्म या बहुत जादा ठंडे इलाकों में सर्वाइफ करना मुश्किल होता है इसलिए अगर आप इन स्मॉल डॉक्स को पेट की तरह रखना चाहते है तो आपको मौसम के मिजास पर खास ध्यान दियना चाहिए इन ननहे और प्यारे दिखने वाले जानवरों को एक वाच डॉक की तरह भी इस्तमाल किया जा सकता है ये जानवर किसी भी अंजान शक्स और अजीब हरकत पर भौकने लगते है शायद इसलिए लोग इने घरों में पालना पसंद करते है चुवावा का वजन 2.7 किलो से जादा नहीं बढ़ता इसलिए ने डॉक्स की सबसे छोटी प्रीड्स का खिताब हासिल है माना जाता है कि इनका ओरेजिन मेक्सिको में हुआ था छोटी छोटी आँखों के सेवा इनका सर भी काफी जादा छोटा होता है इसी वज़े से एक गजब के खुबसूरत लगते है इनकी एक नसल ऐसी भी है जिसके शरीर पर छोटे छोटे बाल पाया जाते है वही इनकी एक नसल के शरीर पर बड़े बड़े बाल होते है हाला कि दोनों ही नसल के डॉग्स दिखने में काफी जादा क्यूट लगते है ये जानवर किसी भी टास्कों ना किवल बहुती आसानी से सीख सकते है बलकि इन्हें नई नई चीज़े करना पसंद भी होता है साथ ही ये काफी जादा समझदार माने जाते है और इन्सानों के साथ बहुती आसानी से घुल मिल जाते है चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही इसी के साथ हम आपसे बिदा लेते है उमीद है आपको एवीडियो पसंद आई होगी तो जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक कर दे और कॉमेंट में जरूर बताएगा कि इनमें से कौन सी डॉग ब्रीड आपको सबसे जादा क्यूट लगी और हाँ अगर आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो तुरंद कर दे और बेल आकन को भी प्रेस कर दे ताकि आप तक हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल से चल पहुँच जाए